नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं GUJARAT gas के बारे में। दोस्तों एक मल्टीबैगर स्टॉक्स है और अगर आप इसकी तुलना जो है पिछले दो तीन महीने से करने की कोशिश करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इस स्टॉक्स ने कितने मल्टीबैगर रिटर्न्स जो है हम लोगों को कमा के दे दिए हैं। तो दोस्तों हमें ऐसे ही स्टॉक्स पकड़ने चाहिए जो लॉन्ग टर्म में हमें काफ़ी अच्छा पैसा कमा के दें। तो यह भी इसी तरीके की कंपनी है और काफ़ी बेहतरीन जो है कंपनी के फंडामेंटल्स हैं, तो उनके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तीन सौ ग्यारह रुपये के आसपास स्टॉक्स का करंट प्राइस इस समय दिखाई दे रहा है। अगर आप जो है अगर इसके आज के कारोबार की स्थिति देखें तो आपको जो है हल्का सा ही कमज़ोर दिखाई दे रहा है। बाकी स्टॉक्स के अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है। बीते पाँच दिनों के अंदर भी आपको ये मजबूत दिखाई दिया। स्टॉक्स नीचे लगभग तीन सौ रुपये की रेंज से और ऊपर हाई के आसपास बात कर लेते हैं, लगभग तीन सौ पंद्रह रुपये से ऊपर भी जो है स्टॉक्स जो है चला गया था। तो फिर बाद में जो है अभी फ़िलहाल में स्टॉक्स के अंदर जो है एक कंसोलिडेशंस का मूड दिखाई दे रहा है। तो अगर इस स्टॉक्स की आज ओपनिंग की बात करें तो लगभग तीन सौ चौदह रुपये नब्बे पैसे के आसपास ये स्टॉक्स ओपन होता है और सेम वहीं लगभग तीन सौ पंद्रह रुपये के आसपास ये स्टॉक्स जो है अपना हाई बनाता है। और उसके बाद में जब लगभग बात कर लेते हैं नीचे की तो तीन सौ दस रुपये पिचासी पैसे इसका अभी फ़िलहाल में इसका लो बनता हुआ नजर आया। तो दोस्तों एक कमजोरी जो है स्टॉक्स के अंदर हल्की सी दिखाई दे रही है, साइड रेंज में जो है स्टॉक्स काम कर रहा है। तो मेरा मानना यही है कि अगर नीचे लगभग तीन सौ सात, तीन सौ छः रुपये तक के टारगेट भी स्टॉक्स के अंदर आपको इंटरडे के अंदर दिखाई दें तो लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस अगर आप, अगर आप रखते हैं तो लगभग तीन सौ सत्रह, तीन सौ अट्ठारह तक के एक सौ दो दिन के अंदर जो है आपको स्टॉक्स के अंदर टारगेट देखे जाने चाहिए। बात कर लेते हैं वन मंथ के दौरान किस तरीके का मोमेंटम स्टॉक्स के अंदर रहा है। तो लगभग जो है वही जो टारगेट हमने आपसे डिस्कस किया था वही स्टॉक्स का जो है अपर रेसिस्टेंस लेवल मान सकते हैं लगभग तीन सौ बीस रुपये का वहाँ पे जो है बन के आ रहा है। तो फिलहाल में जो है स्टॉक्स को वही रेंज जो है पकड़ कर चलनी चाहिए। नीचे की रेंज पकड़ के चल लेते हैं, लगभग बात कर लेते हैं लो बनाया था लगभग दो सौ नब्बे रुपये के जो है हम इसका सपोर्ट लेवल क्रिएट करके चल रहे हैं। तो दो सौ नब्बे रुपये से नीचे जाएगा तो वीक हो जाएगा, अगर दो सौ नब्बे रुपये से ऊपर रहता है और तीन सौ बीस रुपये से अगर जो है ये ऊपर जाता है तो और भी ये तेज़ी दिखा सकता है। फिलहाल में दोस्तों एक जो है साइड रेंज में स्टॉक से चल रहा है कुछ दिनों से। लगभग अगर हम वन मंथ का कैलकुलेशन करने की कोशिश करेंगे तो लगभग जो है दो सौ नब्बे एक बार जाने के बाद में स्टॉक्स के अंदर उछाल आया और फिर जो है स्टॉक्स ने लगभग तीन सौ सत्रह से रुपये से भी ऊपर के टारगेट लेवल जो है हमें दिखा दिए। स्टॉक्स के अंदर फिर दोबारा से कमजोरी देखने को मिली है और अब जो है फिलहाल में स्टॉक्स एक अपर रेंज में जो है काम कर रहा है। तो माना यही जा सकता है कि स्टॉक्स में के अंदर जो है एक हल्की प्रॉफिट बुकिंग जो है देखी जानी चाहिए। फिलहाल में अगर मान सकते हैं कि नीचे के लेवल लगभग तीन सौ दो रुपये तक के लेवल्स जो है स्टॉक्स के अंदर नियर टर्म्स में आपको हासिल हो सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये तीन सौ दो रुपये तक एक बार गिरावट लगभग जो है ऊपर दिखा चुका है तीन सौ पंद्रह रुपये तक, तो, तो नीचे तीन सौ दो रुपये तक के लेवल दिखाने के बाद में फिर स्टॉक्स के अंदर आगे आने वाले दिनों में तेज़ी देखी जानी चाहिए। बात कर लेते हैं सिक्स मंथ के दौरान किस तरीके का मोमेंटम स्टॉक्स के अंदर देखा गया। तो दोस्तों इस ऐसा बिल्कुल नहीं है कि स्टॉक्स आपको जो है वन साइडेड मूवमेंट जो है लगातार कंटिन्यूसली जो है आपको धमाकेदार रिटर्न्स देता जा रहा है। धीरे धीरे करके स्टॉक्स का मोमेंटम अभी फिलहाल में पॉजिटिव बना हुआ है।
तो स्टॉक्स फिलहाल जो है ऊपर की तरफ ही जा रहा है। एक बेस लेवल है, हम वो क्रिएट करके चलते हैं और स्टॉक्स के जो ये फिलहाल में दशा है उसको कंसिडर करने की कोशिश करेंगे तो ज़्यादातर समय जो है तीन सौ रुपये के लेवल के ऊपर जो है स्टॉक्स ने बिताया है, तो कहीं ना कहीं जो है आप इसे तीन सौ रुपये से ऊपर मजबूत मान सकते हैं। दोस्तों आगे आने वाले टारगेट जो होंगे लगभग तीन सौ चालीस रुपये के टारगेट जो है आप इसके लॉन्ग टर्म में हासिल कर सकते हैं। लगभग सिक्स मंथ का अगर आप प्रोस्पेक्टस रखते हैं, हो सकता है कि उससे पहले भी जो है तीन सौ चालीस रुपये के टारगेट हासिल हो जाएँ। तो इसी तरीके का स्टॉक्स है, फंडामेंटली बहुत बेहतरीन है। अगर पिछले पाँच साल के दौरान किस तरीके के इस स्टॉक्स की चाल रही है अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो आप खुद अंदाज़ा लगा लेंगे दोस्तों कि लगातार जो है स्टॉक्स का मोमेंटम फिलहाल में पॉजिटिव बना हुआ है। तो माना यह जा सकता है कि आने वाले दिनों में आपको काफ़ी मल्टीबैगर रिटर्न्स जो है स्टॉक्स कमा के दे सकता है। लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म का अगर आप प्रोस्पेक्टस देखते हैं तो लगभग 2015 की बात करें तो एक सौ सोलह रुपये के आसपास ये कंपनी हुआ करती थी। अब फिलहाल में जो है कंपनी का जिस तरीके की कोरोना पैंडेमिक के दौरान गिरावट हुई थी वहाँ से उभर चुका है। धीरे धीरे करके सारी चीज़ें जो है डेवलप हो रही हैं। एक नज़र डाल लेते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में। दोस्तों फाइनेंशियल ट्रेंड को समझने की कोशिश करते हैं। लगातार जो है रेवेन्यू के अंदर आपको ग्रोथ देखने को मिल रहा है। लगभग 2017 से तुलना करने की कोशिश करें तो 2018 में बढ़त देखने को मिली, 2019 के अंदर भी आपको प्रोग्रेस देखने को मिली, 2020 में तो कमाल ही कर दिया है। तो काफ़ी बेहतरीन जो है फंडामेंटल्स इसके निकल के आ रहे हैं। अगर आप प्रॉफिट की कैलकुलेशन करने की कोशिश करेंगे कि कितना प्रॉफिट जो है ईयर बाय ईयर जो है इंक्रीज होता जा रहा है, तो आप देख पा रहे हैं कि 2017 2018 में फिर आपको इंक्रीजमेंट देखने को मिला, 2019 में फिर बढ़त हुई, फिर 2020 में तो काफ़ी मल्टीबैगर जो है आपको रिटर्न भी मिले हैं और काफ़ी प्रॉफिट भी जो है कंपनी को हुआ है। एक नज़र डाल लेते हैं दोस्तों इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में कि कंपनी की जो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स हैं वो किस तरीके के हैं। तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी लगभग 60% से ज़्यादा की प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है, कोई प्लेज होल्डिंग नहीं है फिलहाल में, ये पॉजिटिव साइन है। म्यूचुअल फंड्स ने लगभग सात परसेंट के आसपास जो है अपना पैसा लगा रखा है। डीआईएस की बात करें तो साढ़े सात परसेंट के आसपास इनकी होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही है। अगर एफआईएस की बात करें तो लगभग नौ परसेंट से ज़्यादा की एफआईएस की होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही है। ये आंकड़े हमारे पास में दोस्तों हैं जून 2020 क्वार्टर के। अगर नज़र डालें लगभग मार्च 2020 क्वार्टर के तो आप देख पा रहे हैं कि म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग जो है लगभग six point five eight percent के आसपास है। डीआईएस की बात करें तो सात परसेंट के आसपास है। तो कहीं ना कहीं जो है अगर हम इनकी शेयर होल्डिंग पैटर्न्स का आकलन करने की कोशिश करें तो पॉजिटिव साइन साइन जो है फिलहाल में माना जा रहा है। तो अगर लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टस से आप इस स्टॉक्स को होल्ड करते हैं तो काफ़ी अच्छे और मल्टीबैगर रिटर्न्स जो हैं आप इस स्टॉक से कमा सकते हैं। दोस्तों ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.